Hello everyone, my name is Nalini and welcome to my kitchen. आज किचन में कुछ बनाने नहीं आई हूँ, बल्कि अमेज़ॉन के कुछ प्रोडक्ट रिव्यू लेके आई हूँ। ये प्रोडक्ट मैंने अमेज़ॉन से ली है और इस्तेमाल करने के बाद कैसा लगा वो बताती हूँ आपको। जो प्रोडक्ट मैंने मंगाए थे उसमें है ये ममा अर्थ का हेयर मास्क, शैम्पू और कंडीशनर। ये तीनों मैंने एक साथ मंगाए ताकि हेयर मास्क, शैम्पू और कंडीशनर एक जैसे हों। साथ ही में ये है निविया का डिओड्रेंट, यह है The Body Shop का हेयर एंड Body Wash, साथ में साबुन। ममा अर्थ का मंगाया है मैंने शैम्पू कंडीशनर जो कि विद अनियन है एक्चुअली, और प्लांट केराटिन इसके अंदर है, ऐसा ये बता रहे हैं। ये हेयर फॉल को कंट्रोल करता है इमीडिएटली। शैम्पू और कंडीशनर दोनों 250 ml में आते हैं। साथ ही इसमें मिला है ममा अर्थ का ही onion hair mask with onion oil, और इसमें लिखा है कि ऑर्गेनिक बैम्बू विनेगर है। ये हेयर फॉल को करता है तुरंत कंट्रोल। तो ये तीनों प्रोडक्ट जो हैं न्यू रेंज और न्यू प्रोडक्ट है इनका, वो भी इम्प्रूव्ड है। मुझे कई लोगों ने सजेशन दिया इन तीनों चीज़ों को यूज़ करने के लिए कि ममा अर्थ का ही ओनियन कंडीशनर और शैम्पू यूज़ करें, उसके साथ ही जो हेयर मास्क मिलता है वो यूज़ करें। और ये ना ऑल टाइप ऑफ हेयर्स के लिए सही है, यानी ऑयली, ड्राई, नॉर्मल, किसी भी प्रकार की आपकी स्कैल्प हो उसके लिए परफेक्ट है। इसको यूज़ करने के लिए बालों को अच्छे से भिगो लें, उसके बाद ये मास्क यूज़ करें। मास्क का ये डब्बा देखिए कुछ इस तरीके का दिखता है और इसके अंदर एक क्रीम होती है वाइट कलर की, जो कि आपको हल्के गीले बालों में लगानी होती है और धीरे-धीरे लगा करके उसको मसाज करना होता है। मसाज करने के बाद 15 से 20 मिनट के लिए उसे आपको अपने बालों में ही छोड़ देना होता है। तो मैं इसको पहले खोल के दिखाती हूँ। देखिए ये अंदर से किस तरह का ये मास्क लगता है। ये देखिए वाइट क्रीमी टेक्सचर है इसका और काफ़ी ये थिक है, बिल्कुल जैसे फेस क्रीम होता है ना वैसे ही ये मास्क है। बाकी डब्बे में भी डायरेक्शन फॉर यूज़ भी लिखा है, साथ में कुछ टिप्स भी दिए हुए हैं कि अपने हेयर फॉल को कैसे रोकें, और साथ में ये लिखा है कि ये किस तरह से सूटेबल है सभी ऑल एजेस के लिए। थोड़ा सा हाथों में इस तरीके से लें, पूरा वन टेबल स्पून के जितना लेना है, और अपने फिंगर टिप की हेल्प से इस तरीके से पूरे बालों में लगा लें। ये देखिए धीरे धीरे इस तरीके से लगा के हल्की मालिश करें। उसके बाद किसी सल्फेट फ्री शैम्पू या कंडीशनर से उसको वॉश करना है। तो मैं चलिए अपने बालों को वॉश करने, कंडीशन करने। अब देखिए ये कैसा लगता है, लुक एट दिस रिजल्ट्स देखिए।
मुझे तुरंत ही वीडियो शूट करना था, तो ये देखिए मेरे बाल कुछ इस तरीके के लग रहे हैं, अच्छा फील दे रहे हैं। साथ ही में ये दो दूसरा प्रोडक्ट है the Body Shop lemon purifying hair and body wash. ये दोनों काम करता है, बालों को भी साफ करता है, साथ में आप एज अ बॉडी वॉश भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें जो खुशबू है मंद मंद वो बहुत ही अच्छी है। ये आपके स्किन को प्रोटेक्ट करेगी और साथ में प्योरीफाई करेगी। ये प्रोडक्ट थोड़ा महंगा ज़रूर है, लेकिन इसमें बहुत ही लेस केमिकल है, जैसा कि ये दावा करते हैं, और मुझे यूज़ करने पे ऐसा दिखा भी। तो मुझे बहुत ही माइल्ड लगता है इसको इस्तेमाल करना और बिल्कुल ऐसा फील होता है जैसे आप किसी बच्चे के साबुन को यूज़ कर रहे हो। और इसकी खुशबू का तो क्या कहना है। तो मुझे ये पर्सनली ये प्रोडक्ट भी काफ़ी पसंद है। थर्ड प्रोडक्ट है ये निविया का डिओड्रेंट और काफ़ी माइल्ड है और ये मेरा बहुत पहले से फेवरेट रहा है। इसको लगाने के बाद 48 आवर्स इसकी खुशबू रहती है। लॉन्ग लास्टिंग फ्रेगरेंस के साथ सारे ऑर्डर्स ख़त्म करती है। जेंटल है निविया आपकी स्किन पे। इसका फ्रेश फ्लोरल जो महक है वो बहुत ही अच्छा फील कराता है, आपको काफ़ी पॉजिटिव फील होगा। स्किन पे ये काफ़ी हल्का है, इसको लगाने के बाद मुझे कोई ईचिंग या एलर्जी आज तक नहीं हुई। वैसे एक बात बताऊं, आप इसे अंडर आर्म्स में डायरेक्टली यूज़ करें। मैं आपको दिखाने के लिए ऊपर से कपड़े के ऊपर दिखा रही हूँ, बट आप इसको डायरेक्टली अंडर आर्म्स में लगाएं, कपड़े के ऊपर नहीं। नेक्स्ट प्रोडक्ट ये साबुन The Body Shop का, ये almond milk and honey soothing and caring cleansing bar. Look at this, ये पेपर रैप में आता है। सबसे अच्छी बात तो मुझे यही लगी कि काफ़ी ये इको फ्रेंडली है। ये पैक 100 ग्राम का है। ये बोलते हैं कि इसमें लेस केमिकल है, बहुत ही अच्छा है। आप dry skin, sensitive skin, oily skin, तीनों स्किन के लिए ये परफेक्ट है। बार देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है ना, इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है। इसके पैकेट में लिखा है इसमें बादाम का तेल और हनी भी है। 100 ग्राम के पैक की कीमत है टू नाइन्टी फाइव रुपीज़। पैसा थोड़ा ज़्यादा ज़रूर है, लेकिन ये काफ़ी लंबा चलता है ये साबुन। इसमें कोई कलर, कोई मिनरल ऑयल, कोई पेट्रोलियम नहीं मिला हुआ है। यही इसकी सबसे अच्छी बात है। होप कि आपको मेरा रिव्यू पसंद आया होगा।